एक शहर उजड़ने से पहले किस तकलीफ से गुजर रहा होगा, शायद इसका अंदाजा हर कोई नहीं लगा पाएगा जन्वरी की दस तारीख हो चुकी है, उत्तर भारत में ठंड बहुत जोरों से पट रही है मैदान कोहरी की वज़े से ठंड देख रहे हैं और पहाड़ों पर तो इन दिनों आफ़त ही आई हुई है मेरे जहन में बार-बार जोशिमट शहर आ रहा है खबरों ने इन दिनों शहर का हालचाल लेना शुरू कर दिया है, लेकिन वो शहर बरसों से इसी आस में था कि कोई तो उनकी बात करे मेरी माह कहा करती हैं कि वक्त पर अगर कोई चीज ना हुई तो उसका कोई फायदा नहीं होता जोशिमट के साथ भी यही हुआ मिनाक्षिती के चैनल पर एक वीडियो देख रहा था मैं एक बच्ची कह रही थी कि उसके पिता जी और उसने इस घर को बनाने के लिए कंधी पर रेता बजरे उठाया ताकि मजदूरी दिने में पैसे खर्चना करने पड़े इस बात को ना सिर्फ वही इंसान समझ सकता है जिसने खुद के घर को बनाने में अपनी जिन्दगी लगाती हो मुझे बात उस दिन से खाये जा रही है कि वो लोग अब कहां जाएंगे जिस जगे उनकी व्यवस्था करवाई जाएगी क्या वो जगे उनके लिए वो एहम्यत रखेगी जो इस घर में थी जाने कितनी बार अपने शौक छोड़े होंगे जाने कितनी बार अपनी इच्छाएं दबाई होंगी तब जाकर एक घर लगाया होगा उनोंने एक चचा कहा रही थे कि जिन्दगी भर की कमाई इसी घर में लगा दी मेरे पास तो सामान उठाने को देने के लिए पैसे भी नहीं है बाहर का तापमान शोने टेग रही है घर खत्रे में है, जेप में पैसे नहीं है और जीवन भर की कमाई बिखरने के मोड पर आ गई है इन लोगों की जिन्दगी से जो उजट रहा है न उसकी भरपाई कोई नहीं कर पाएगा देवताओं के थान में अब भे दिये जले हुए है एक उमीद अब भी बाकी है पहाड खा जाने वाले आदमों को उनके दर्बार में तो इतनी नाइनसाफी नहीं होनी चाहिए न हे बद्रिवशाल अपने भक्तों के रक्षा करना और प्रकृती के दुश्मन बनते लोगों को सदबुद्धी देना तो जोशीमट के लिए हम अपनी तरफ से कुछ अगर कर सकते हैं तो उनकी आवाज बन सकते हैं उनका साथ दे सकते हैं मैं अपनी तरफ से कुछ वेडियोस बना रहा हूँ आप भी सोशील मेडिया पर लिखिए अगर कोई जोशीमट का जानने वाला है तो उसे फोन कीजिए वहां के हालाद पूछिए और इस मुश्किल वक्त में जितना साथ दे सकते हैं उनका साथ दीजिए क्योंकि कहते हैं जो दुख के वक्त साथ दे वो हमेशा याद रह जाता है शुक्रिया बहुत बहुत धन्यवाद